हेलो बच्चों, आज पढ़ेंगे द लिम्स के बारे में। लिम्स का मतलब होता है एक अंग, ओके, हमारे बॉडी का एक पार्ट, एक अंग, जैसे आर्म्स एंड लेग्स। आज पढ़ेंगे लिम्स के बारे में, तो सब लोग ध्यान से देखो। The bones of the legs are called hind limbs. The bones of the legs are called hind limbs. हमारे लेग में, हमारे पैर में जो बोन्स है, ओके, हमारे लेग्स में जो बोन्स है उसको कहते हैं हाइंड लिम्स। समझे सब लोग? हमारे लेग्स, लेग्स का मतलब मालूम है, पैर में जो बोन है उसको कहते हैं हाइंड लिम्स। समझे? The upper bone of the leg has one long bone called femur. The upper bone of the leg has one long bone called femur. जो हमारा ऊपर लेग में, पैर के ऊपर पार्ट में एक लंबा बोन होता है, ओके, पैर के ऊपर पार्ट में एक लंबा बोन होता है, उसको कहते हैं फीमर, ओके, उसको कहते हैं फीमर। समझे सब लोग? तो ऊपर bone of the leg has one long bone called femur. हमारे ऊपर लेग में, पैर के ऊपर पार्ट में एक लंबा बोन होता है, उसको कहते हैं फीमर। समझे सब लोग? Femur is the longest bone in the body. Femur हमारे बॉडी का सबसे लॉन्गेस्ट बोन है, ओके, फीमर है हमारे बॉडी का सबसे लंबा हड्डी, लॉन्गेस्ट बोन। हमारे बॉडी में जितना भी बोन है उसमें से फीमर सबसे ज़्यादा लंबा है, ओके, लॉन्गेस्ट है, लॉन्गेस्ट बोन है, ओके। फीमर कहाँ पर है? हमारे लेग में है, ले, ऊपर लेग, लेग के ऊपर पार्ट में फीमर है, समझे? The lower leg has the thin shin bone and calf bone. Lower leg में, ऊपर लेग में एक लॉन्गेस्ट बोन है जिसको हम फीमर बोलते हैं, और लोअर लेग में क्या है, कुछ थिन शाइन बोन है और काफ बोन है, ओके, कुछ पतले बोन है। The ankle and foot have many small bone. Ankle and foot, foot का मतलब है पाँव, पैर के नीचे जो होता है पाँव, पाँव में बहुत सारे स्मॉल बोन होता है, ओके। एंकल एंड फुट में, फुट में बहुत सारे छोटे छोटे बोन्स होता है, समझे सब लोग? There are twenty six small bones in the ankle and foot. Ankle and foot में ट्वेंटी सिक्स छोटे छोटे बोन्स होते हैं। कहाँ, किसमें? एंकल एंड फुट में ट्वेंटी सिक्स छोटे छोटे बोन्स होते हैं, समझे सब लोग? और एक बात देखो, femur is the longest bone in the body. Femur हमारे बॉडी का सबसे लॉन्गेस्ट बोन है, सबसे लंबा हड्डी है, ओके। फीमर कहाँ पर होता है? ऊपर लेग, हमारे हमारे जो लेग का ऊपर पार्ट में फीमर होता है, ओके। फीमर हमारे बॉडी का सबसे लॉन्गेस्ट बोन है, ये याद रखो।